हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि शिमला मिर्च के पौधे को आप गमले में कैसे Grow करें। इसे जो है आपको बाज़ार से ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना इसके बीज को ना इसके पौधे को, घर पे आसानी से Grow कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से लग भी जाता है। तो लेट ना करके चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए व्यूअर है या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो ये जो है शिमला मिर्च मैंने जो है घर पे जो आपके शिमला मिर्च आता है सिंपली हम सब्ज़ी बनाने के लिए ख़रीदते हैं, उसके ही बीज से आप इसका पौधा बना के तैयार कर सकते हैं। मैंने उसके बीज को फर्स्ट टाइम मैं ट्राई कर रही हूँ। अब इसमें आ, मतलब शिमला मिर्च आएगा नहीं आएगा मैं उसका वीडियो आपको शेयर करूँगी इस तरीके से। पहले इसका पौधा अगर आप चाह रहे हो बनाने के लिए तो इसके पौधे को मतलब तैयार करना है तो सिंपली जो आप शिमला मिर्च लाते हो उसके सीड्स को निकाल के मिट्टी में डाल दीजिए, किसी भी डिस्पोजल छोटे पॉट में डालिएगा, वो बहुत ही अच्छे से Grow हो जाता है। आप भी जो है इस तरीके से शिमला मिर्च के पौधे को लगा सकते हैं। तो मैं जो है मैंने कुछ टाइम पहले इसको Grow किया था, लगभग एक महीना हो गया मुझे इसके बीज को डाले हुए, अभी इतना बड़ा हो चुका है। तो इसे जो है मैं रीपॉट कर रही हूँ, दूसरे पॉट में शिफ्ट कर रही हूँ। तो आप भी जो है इस तरीके से शिमला मिर्च के पौधे को अगर लगाना चाह रहे हैं, बाज़ार से नहीं खरीदना चाह रहे, तो इस तरीके से एक बार ट्राई करके देख सकते हैं मेरी तरीके से। आ, ट्राई करने में क्या जाता है, अगर इसमें आ, मतलब शिमला मिर्च आए तो अच्छी बात है। तो अभी आगे मैं वीडियो आपको शेयर करती रहूँगी, इस पर अपडेट देती रहूँगी। बहुत ही अच्छे से वैसे तो इसके सीड्स Grow हो गए, अब इसमें बड़ा पौधा होगा, शिमला मिर्च आएगा कि नहीं आएगा ये समय बताएगा। तो इस तरीके से जो है बिना बीज खरीदे और पौधा खरीदे आप घर पे इसके मतलब पौधे को घर पे बहुत ही आसान तरीके से तैयार कर सकते हैं, गमले में लगा सकते हैं। और अभी जो है सर्दी के टाइम में ऐसी बहुत सारी सब्जियां होती हैं जिनको आप गमले में लगा सकते हैं, धनिया, पालक, मेथी, ये सारी सब्जियां अच्छे से Grow हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा like share करें फ्रेंड्स एंड फैमिली में। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।